एक तत्क बेता अपने मन से कहता है अरे मन राधारानी के चरणार बिंदों का स्मरण कर बोलना ए रसना का काम है सुनना एक कान का काम है देखना आख का का काम है सुनना नासिका का काम है असपर्ष करना एक तुचा का काम है और स्मरण करना एक मन का काम है लेकिन ये मन से श्रमण करने की बात करता है मन से कहता है कान से नहीं कहता है अगर कोई आख से कहे ध्यान से हमारी बात सुनो तो भड़ा आख कहां सुनेगी तो मन को स्मरण करने के लिए कहना वो सुनेगा कैसे उसका तो काम केवल स्मरण करना है सुनना देखना आद नहीं है प्रतेक इंद्रिय का अपना अपना प्राइवेट काम है दूसरी इंद्रिय का काम दूसरी इंद्रिय नहीं कर सकती कितने बड़ा यंत्र बनवा लो आख से सुनाई नहीं देगा नाशिका से सुनाई नहीं देगा मोटी अकल में ऐसा ही है लेकिन ऐसा है नहीं मन ऐसे इंद्रिय है जो सब इंद्रियों का काम करता है साथ इंद्रियां मन के अंतर नहीं तहें आप लोग सपना देखते हैं और इंद्रियां तो आपकी बिस्तर पर रहती है किसी इंद्रिय का कोई काम तो उस समय होता नहीं सब होता है आप ऐसे ही देखते हैं जैसे इन आखों के जागरत अवस्था में देखते हैं आइसे ही सुनते हैं आइसे ही रस गुल्ला खाते हैं आइसे ही सुक मिलता है आइसे ही दुख मिलता है आइसे ही डरते हैं जैसे जागरत अवस्था में क्या कोई स्वप्न की अवस्था में ये जानता है कि मैं सपना देख रहा हूं नए और समझ रहा है मैं साक्षात देख रहा हूँ जाग रहा हूँ आख फाड रहा हूँ तो ये कैसे होता है हमारी इंद्रियां तो साथ बेहोश पड़ी है गर में चोरी हो रही है हमको पता ही नहीं चला और हम देख रहे थे सुन रहे थे सूंग रहे थे लेकिन इस संसार के बहरंग रूप के अपर्चित थे तो मन में अगर इंद्रियां न होती तो खाली सोचता मन यह देखता सुनता सूंगता सब इंद्रियों का बिशय कैसे गरहन करता स्वपनवस्था में और गधे की अकल से समझो संसार में सब कहते हैं मैंने आखों से देखा मैंने आखों से देखा मैंने अपने कानों से सुना लेकिन अगर किसी का मन और कहीं पर है तो कान से सुना हुआ भी अन सुना हो जाता है देखा हुआ भी अन देखा हो जाता है अभी कुछ दिनों पहले रथ यात्रा निकल रही थी रथ यात्रा उडिसा में उसमें लाखों आदनी जाते हैं बड़े गाजे बाजे के साथ रामकृष्ण परमहंस भी जा रहे थे लेकिन देर हो गई थी उनको तो एक कारीगर कोई बारी काम कर रहा था ड्राइंग का उससे पूछा रामकृष्ण परमहंस ने इधर से कोई जुलूस गया है उनका नहीं तो उसके पडोस का दुकानदार कहता है एक गदे जानता नहीं है रामकृष्ण परमहंस है इनसे जूट बोला है उनने का नहीं जूट तो भी नहीं उठाया आप रोज अन्भो करते हैं अगर डाल में नमक दो दिन लगातार अधिक हो जाए तो पती कहता है बीबी से आज कल मन कहां रहता है मन कहां रहता है रोज डाल में नमक बढ़ा देती है यानि अगर मन कहीं और रहता है तो इंद्रियां काम नहीं करती है जागर तवस्था में भी प्रतेक इंद्रिय मन को साथ लेकर काम करती है अकेले नहीं करती यानि इंद्रियां मन के बिना अपना काम नहीं करती मन बिना इंद्रियों के अपना काम करता है इसलिए या आश्चर्द नहीं करना है कि मन कहां देखेगा कहां सुनेगा जो है कह रहे हैं ऐ मन सुन राधारानी का समर्ण कर तो मन ने सुना या अंसुना कर दिया लेकन सुना तब को अंसुना कर दिया अरे क्या राधारानी राधारानी करता रहता है दिंदर अपने बाल बच्चों को देखे भाले काम करें की राधारानी का बैट के अस्मर्ण करें कोई भी कर्म मन के बिना नहीं हो सकता सब इंद्रियों के ऊपर मन गवर्नर है दस इंद्रियों के ऊपर इंद्रिये व्यापरम मना और सबसे बड़ी बात ये कि इस्पिरिचुल जगत में भगवान के एरिया में मन के कर्म को ही कर्म माना जाता है इससे धान समझ लीजिये भगवान राम ने बसिष्ट से जाकर उपदेश करने को कहा तो बसिष्ट ने कहा मन सईब कृतम राम नशरीर कृतम कृतम शरीर का केवल किया हुआ कर्म कर्म नहीं कहलाता उसका बंधन भी नहीं होता जब कर्म ही नहीं माना जाएगा तो बंधन क्यों होगा मन का कर्म ही कर्म है मन का कर्म तो बाहर अंजी दिखाई पड़ता है और शरीर का कर्म तो बाहर दिखाई पड़ता है इसलिए हमारे संसार वाले शरीर के कर्म को कर्म मानते हैं मन के कर्म को जानते ही रही तो मानेंगे क्या-क्या अंदर हम किसी दुश्मन को बुलाए हैं, इसको दूध में जहर पिला देंगे, मर जाएगा, और बाहर से हैं, आईए, आईए, आप तो कभे आते ही नहीं, दुनिया भर की एक्षिंग करता है, दूध पिलाता है, तो मर जाता है, अगर वह मन की बात जानता, तो दूध न पिता, अड़े देखो, बड़ी छोटी सी बात, इतिहास में पढ़ते पढ़ते हम लोग, कितने बर्षों बीत गए, ये बड़े-बड़े महापुरुषों के दादा, और स्वयम भगवान भी, दिखाई परता है कर्म कर रहे हैं, लेकिन फल नहीं भोगते हैं, कि गीता के प्रारंभ में यही अरजुन का प्रश्ण था, कि सब को मारेंगे, मारेंगे, अब पाप होगा, नरक मिलेगा, बड़ा लंबा चोड़ा लेक्चर दिया गीता का अब लोग जानते हैं, भगवान ने समझाया कई बार, तस्मात सरवेशु कालेशु मा मनुस्मर युद्यचा नेराश्मरण कर और जुद्ध कर यानि मन अगर जुद्ध में नहीं, अटाइच्ड है, यानि रागत वेश रहित है, वो मेरे पास है, तो कर्म का फल नहीं मिलेगा, क्योंकि वो कर्म ही नहीं है, वो एक तिंग है, मन्षा से जुप्त जो कर्म होता है, अच्छी मन्षा, बुरी मन्षा, भावना, उसको कर्म कहते हैं, देखो, पहली अप्रेल को हमारे संसार में कमाना तक होता है, मजाग किसे कहते हैं, परिहास, अप्रेल फूल, अब कोई किसी को फूल बनावे, और वो मुकदमा दायर करें, और कोर्ट में दूसरी पार्टी कहतें, कि हुजूर, कल पहली अप्रेल था न, तो मैंने फूल बनाया था, ओ, अच्छा, अज़ा, भाव जाओ जी, आज तो, मुकदमा करने आया, पहली अप्रेल को तो सब ब समान, मदाक की बाते संसार में होती रहती हैं, आपस में दोस्तों में, रिष्टेदारों में, साला जीजा, आपस में गाली-गलोड करते रहते हैं, कोई बुरा नहीं मानता, क्योंकि वो जान रहे हैं, कि इसमें मन की मन्शा नहीं है, मन जुक्त है, लेकिन अटाइच्डे नहीं है, जुक्त होना अलग बात, अटाइच्मेंट अलग बात, आपको इस्त्री खाना बना के देती है, मा देती है, बहन देती है, तो बनाते समय, हाँ, भाईया खाएंगे, बेटा खाएगा, आपको बढ़िया बनाओ, अटाइच्मेंट है उसका, आपने, नौकर से आप खाना बनवाते हैं, वो भी बना रहा है, डड़ के मारें, नामक कमक ठीक रहे नहीं, तो साहब का मूँ डाफ हो जाएगा, तो निकाल देगा, वहाँ प्यार नहीं है, नौकरी करते हैं, जैसे आप लोग दिन बर, तो अटाइच्मेंट हो, यानि राग हो, या द्वेश हो, दो में एक हो, तो उसी को कर्म कहते हैं, इसलिए, इंद्रियों को उड़ा दिया, तो मुझ से कीर्तन करो, मंदिर में जाओ और आधारानी के, नहीं कुछ मत करो, सब इंद्रियों कहा जोड़ दिया, क्यों, भगवान ने कहा कि दिखो, कर्म को मन से ही माना जाता है, हमारी गॉर्ब्मेंट में, नंबर दो, किसी के आख न हो, पैदाशी, सूरदास, किसी के कान खराब हो, तो उपदेश कहां सुनेगा, अंधा भी है, बहरा भी है, लंगड़ा भी है, लूला भी है, अरे सब सरे के आग्मी होते हैं संसार में, तो जो इंद्रियों से रहते हैं, वो कहेंगे हमको भगवग प्राप्ति फ्री में कराई जाये, क्योंकि हमारे तो इंद्रियां आए नहीं, काम नहीं करती हो तो भगवान ने जो बनाया कानुँ संतों ने जो उपदेश दिया सबने केवल मन को समझाया गया है कर्म के लिए भक्ति हो, ज्ञान हो, वैराग्य हो, जो भी शब्द बोलो उमन को करना है अरे दोई काम तो करना है, कोई ज़्यादा काम तो है नहीं संसार से पुदाशीन हो जाओ, भगवान में लगा दो सारा उपदेश समाप पूरी गीता पढ़ो, बेद पढ़ो पुराण पढ़ो, यहीं पर आकर खड़े हो जाओगे संसार से उदाशीन हो जाओ, कौन? मन हाथ पर नहीं कि बाहर से उदाशीन हो गए, और भीतर से गड़बट सोच रहे हैं, ऐसा नहीं, यह नहीं चलेगा, यह तो खूप करते हैं लोग, आप चानते हैं, पाखंड का हमारे हाँ साम्राज है बाबाओं में, और ग्रहस्तियों में भी सभी अपने अपनी ताकत भर करते हैं, एक दूसरे को ठगते हैं, इंद्रियों के द्वारा, और बिचारा माया बद्ध जीव, मन की कल्पनाओं को भावनाओं को जानने ही सकता, मजबूर है, वो इंद्रियों के बर्प, वो सही मान लेता है, और धोका काता है, तो मन का ही कर्म भगवान के यहां कर्म माना जाता है, सबसे बड़ा खतरना कर्म कौन सा होता है, मर्डर, सबसे बड़ी सजा क्या है हमारी गौर्ण्मेंट में भी, मर्डर, दफा तीन सो दो, और दफाएं सब इसके नीचे हैं, और तो बस सजा होगी, आजन्म काराबास हो, चाहें दस-बीश साल की हो, लेकिन, मर्डर पाले को फासी होती है, और खुलम खुला मर्डर करे, रे अब गवाई की, क्योंकर कमी ने रहेगी, हाँ, चौरस्ते पर मार रहा है, सब देख रहे हैं, जैसे अर्जुन ने, सारी दुनिया देख रही है, कितने मर्डर किये जा रहा है, एक बाण में, सब सब मर रहे हैं, मंत्र सिध्धी वाले बाण, उप उजमाने में थे, एक बाण छोड़ा, तो वो हजार बाण बन गए रात्ते में, और हदार लोगों को उपने मार दिया, और सब देख रहे हैं, बाहर वाले भी, लेकिन भगवान ने अपने रजिर्टर में, एक भी मर्दर की कौन कहे, मन से सोचना जो है पहला, किसी भी कर्म में, वो भी नहीं किया, वो तो भगवान का स्मरन कर रहा है, वो भगवान का स्मरन कर रहा है, सोचने में तो बड़ा कठन लगता है, हाँ, कठन है, असंभव रहे हैं, देख एक छोटी सी बात, आप लोग साइकल चलाते हैं, कार चलाते हैं, मोटर साइकल चलाते हैं, कई चीज़े होती हैं उसमें, हवाई जहाद चलाते हैं लोग, कितने पुर्जे होते हैं उसमें, आप कभी ध्यान दे, हेलिकॉप्टर में बैट के देखाएं, का करता है, यह हो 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 हो, पटीस में मारता है उंगली, तब हेलिकॉप्टर चलता है, और बड़ी जल्दी जल्दी हैं, अड़े देखो ना, गोनो हास से लोग करते हैं, काई, कितनी तेजी के साथ, आप साइकल चलाते हैं, पैर भी चलना है, हाथ भी संभाले हैं, हेंडल को, कहा जाना है, यह भी याद है, इधर से भी कार आ रही है, इधर से भी गाड़ी आ रही है, एक तीछे वाला हाण कर रहा है, सब देख रहे हैं, पैर चलना है, हाथ कांद कर रहा है, एक साथ सब कांद कर रहे हैं अब, इतनी भीड में, साइचल चला कर, कार चला कर, आप आ गए, सही सलामत, अभ्यास से, बड़े बड़े काम, कितने उचाई पर, एक रस्ती बांद कर, एक बास ले करके, कैसे चलता है एक, सरकस वाला, अगर आप कहें, हम भी चल सकते हैं, यह बड़े पहलवान हैं, अरे गिरोगे, मर जाओगे, भारे बसका नहीं है, बड़ा भ्यास किया है इसने, तो ऐसे ही, धगवान में अर्जुन को कहा था, अभ्यासे नहीं तु काउन ते यह, बड़े बड़े काम जोगी लोग करते हैं, बड़ी बड़ी सिद्धियां, अभ्यासे इसी मन से करते हैं, उनका मन कहीं बाहर से नहीं आता, यही चंचल गंदा मन, जो हम लोगों के पास है, यही उनके पास भी था, कभी, ओ तुलसी दासों, सूर्दासों, मीराहों, शंकराचार्ज, नंबारकाचार्ज, कोई संत हो, अरे तुलसी दास के समान, तो कोई निंदनीय हो गाई नहीं हमारी द्रिश्टी शितों, क्यों? आप लोग जड़ा सोचिये, कि ससुडाल गए थे, अपनी बीबी के पास, और हड़बड़ी में इतनी ब्याकुलता बीबी से मिलने की, कि साप को रस्ती मान लिया, सबसे पहली बात तो ये बताओ, कि क्या तुलसी दास को ये मालूम नहीं है, कि कोई भी मकान होगा, उसमें गेट तो होगी, बिना दर्वाजे के तो कोई मकान नहीं होता, और पिर अपनी बीबी के पास जा रहे हैं, खच-खच आना चाहिए, आवाज देंगे जोड से, हरे खोलो, कोई चोरी तो है नहीं, दुराचार तो है नहीं, इतना जो कामा सक्क हो, वो बीबी के एक वाक्ष पर, अठे इतना प्यार तुम भगवान से करते तो राम मिल जाते, हाँ, अबाउट टर्ड, थोड़ा नहीं, पूरा अबाउट टर्ड, और सक्मुच राम से मिले, आप लोगों में क्या हम तो समझते हैं सारे, बिश्व में ऐसा कोई आ सकत देखती नहीं होगा, तो अभ्यास से सब कुछ हो सकता है, अब लोगों ने भी बहुत अभ्यास किया है, जो यहां आके बैठे हैं, वरना एक सेकंड का थाइम नहीं है, फालतू, और ही तिने ही लोग क्यों आए, और लोग क्यों नहीं आए यहां, है फालतू, भग्मार, भग्मार, लाज, लाज, कि ग्रजब का दिमाग खराव है हमारा दिमाग ठीक है पर लोग भगवान पाप पुंड जब गाप भगवास है अब मरने के बाद जब दंड मिलेगा उनको तब औरे मैं ने तो ऐसा मान लिया था कि सब बकवास है अब एक बार मानो देख फिर मिल जाए तो फिर जब मिल गया तो फिर वोई बकवास कहीं दिया यही कर रहे हैं हम लोग इने जिने लोग जो मानते हैं शास्त्र बेद को और विश्वास करते हैं कुछ-कुछ फिर और बढ़ा अगले जन्द में फिर और विश्वास बढ़ा वोई लोग ऐसे आके बैठते हैं बहुत अधिक अभ्यास की द्वारा अभ्यास से ही अरजुन इतना बारी काम कर रहा है कि अगर बान को हम निशाना मार रहे हैं एक फरणांग दूर से तो अगर यहां पर एक तिल का अंतर हो जाए तो वहां पहुंचते पहुंचते चार फुट का अंतर हो जाएगा कि इतना बारी काम है धनुश्बार का लेकिन फिरको ठेक ठेक निशाना मार रहा है अब गुस्सा नहीं कर रहा है हम किसी को मारेंगे तो पहले गुस्सा करेंगे हाँ डाक कायेंगे आख लाग करेंगे आप गाली देंगे पहले यह सब हो जाएगा उसके बार मारेंगे मर्डर इस तो अंतिम चीज है और पिर एक दो चार नहीं हजारों लाखों जो अरजुन देख करते काप गया और यह इन सब को मारूंगा मैं यह भगवान मैं नहीं मारूंगा मैं जुद्ध नहीं करूंगा नरक चला जाओंगा वही अरजुन मार रहा है और भगवान देख रहे है अवसाब जीरों लिखे जा रहे है कोई कर्म नहीं किया जुनने सारा संसार कवाहिदेरा किया जी मैंने देखा तद तु कह जाने है इसलिए मन से ही कहा जा रहा है राधारानी का स्मरण कर और यही एक बात हमारे संपूर्ण विष्व में आज लोगों ने नहीं जाना बड़ी बड़ी उपासना और भक्ती वगेरा की बातें लोग करते हैं टाइम देते हैं बड़े बड़े लोग हैं वे सचमुच का जो अभ्यास करते हैं परिश्रम करते हैं लेकिन यह नहीं समझ पाए अभी तक कि केवल मन के अस्मरण को ही भक्ती उपासना आद्शब्दों से फुकारा जाता है पाठ पूजा चारोधाम की मार्चेंग एसाब इंद्रियों के क्रियाओं को उपासना मानते हैं संख्या पूरी कर रहे हैं इतने पाठ कर लो इतने जब कर लो पहाड़ पर है कोई मूर्ती पत्थर की वहां चले जाओ बगल में जो मंदिर है वहां के तो आए भगवान गवान ठीक है एक वह भगवान जो है बद्रीन आरायन वाले वह बड़े भगवान है आज तो साधन है सब लोग जाके दस दिन में लोट आते हैं प्राचीन काल में पैदल जाते थे और दस बीस सव आपनी में मर जाते थे को मन से अस्मरण ही भक्ती है साथ में इंद्रियां भी रहें ठीक है ना रहें तो भी ठीक है केवल मन से प्यार कर ले भगवत प्राप्ती हो जाएगी को गूंगा हो अंधा हो बहरा हो सूर्दास हो कोई हो इसलिए हमको भी इसका अभ्यास करना चाहिए हम नहीं करते हैं वही मन भूल जाता है कीर्टन करते हैं ठीक है नतिंग से सम्थिंग अच्छा होता है गधा गधा कहने से राधे राधे कहा तो थोड़ी भावना तो बनती है लेकिन यह लापरवाही है जब टाइम दें ठंग से करें अभ्यास जल्दी आगे बढ़ें और हमको फीलिंग में आवे हाँ अब हम आगे बढ़ गए आप किसी के अपमान पर दुख कम होता है कि जो दोश हैं जिनके कारण हम भगवान की पास नहीं जा पाते यह जानते हैं जो लोग कि हमने एक जन्म में एक पाप किया होगा तो भी अनंत पाप किये बैठे हैं उसको संचित कर्म कहते हैं लेकिन फिर भी इतना अहंकार है हमारा अपमान कर दिया उसने अपमान क्या होता है अरे मिट्टी का शरीर है उसी का अपमान कर दिया आत्मा का कहा उटको विचारे को मालम है जो अपमान करेगा आइसका इसका अपमान और संबान सब बराबर है आज पैदा हुआ कल थोड़ा बड़ा हुआ पढ़ते प्रते पीस पटीस साल लग गए उसके बाद फेर ग्रहस्त में गया या हड़केती किया कुछ दिन वो भी चला उसके बाद मर गया बाद उबेकार उसका शरीर भी किसी काम नहीं आया पश्मू का शरीर का तो चमड़ा भी बिकता है अपमान संबान क्या चीद है केवल मन का बिकार है यह भी देखो अभ्यास से कितना बड़ा अंतर हो जाता है एक लफंगे को दिन बढ़ गाली दो देते ही है लोग हस्ता रहता है चप्पल मारा एक लड़की मुझे मैयों हो गया निकल गया चप्पल वो बता रहा है अपने दोस्त से उसे कोई फिलिंग नहीं अभ्यास हो गया हमको जूठ बोलने का अभ्यास हो गया जब पहली बार हम जूठ बोले थे तो हमारी अंदर से कोई बोल रहा था है क्या कर रहा है बहुत छोटे थे और मम्मी ने कहा था है पडो से ना रही है आवे तो कह देना मम्मी घर में नहीं है वो सोचता रहा बच्चा ये घर में तो है वो हमसे कहती है नहीं है ऐसा कह देना आई पडो से तेरी मम्मी कहा है मम्मी तो घर में है उन्होंने कहा है कि जब पडो से आवे तो उससे कह देना मम्मी बाहर गई है वो मुस्करा के चली गई है लेकिन मम्मी ने सुन लिया उसके जाने के बाद एक जापड़ लगाया इसका मतलब क्या गुरु जी की कहे पहला सब़ ये नहीं कहते मम्मी घर में है उसके बाद बढ़ते बढ़ते और बड़े होए और बड़े होए जूट बोलते गए बोलते गए अब आप नैचुरल हो गया हो आएसे शराप पीना कोई भी व्यसन आप अपना लें तो अभ्यास से वो नैचुरल हो जाएगा फिलिंग बंद हो जाएगा इसलिए मन से रूप ध्यान करने की बात जो मैं बार बार कहता हूँ उस पर ध्यान देना चाहिए और अभ्यास करना चाहिए माना की पहले एकदम से रूप नहीं बनेगा लेकिन बार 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 पीछे पड़ जाओ तो फिर रूप ध्यान होने लगेगा तो फिर आनंद का अनुभव होने लगेगा तो फिर जो संसार में तुमको जहाँ जहाँ आनंद मिल ला था तो तुछ लगेगा और चलते फिरते उगते बैठते अस्मरण होने लगेगा यह अभ्यास होता है जैसे संसारी अटाइच्मेंट संसारी दुश्मनी जब बहुत बढ़ जाती है तो वो चलते फिरते उठते बैठते हर समय खोपड़ी में नाचती है ऐसे ही रादारानी भी ठाकुर जी भी नाचेंगे अरे वो तो आनंद सिंदू है यह जो पूड़ा कबाड़ा खोपड़ी में भर जाता है तो नहीं कलता तो एक जलक भी उनकी मिलेगी तो आनंद ही आनंद मिलेगा इसलिए परवा करना चाहिए चाहे आप दो घंटा बैठें अभ्यास करें तो अगले दो घंटे में आपको विशेश फेलिम होगी हाँ अभ्यास का फल मिल ला है ऐसे यह अभ्यास और करेंगे और करेंगे इसलिए तक तो बेत्ता कह रहा है अरे मन तू राधारानी का अस्मरण कर कर तो बात्र मतिया वॉन है अभ्यास का नापको अजाश। नोभ्यास